इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है यानि की शरकरा में टूटने को धीमा करने में मदद करता है, जिससे भोजन के बाद रक्ठ शरकरा के स्तर में वृध्धी कम हो जाती है. रक्ठ शरकरा के स्तर को कम करना मधुमे के प्रबंधन का एक अनिवार्य हिस्सा है. यदि आप स्तर को नियंत्रित कर सकते हैं, तो आप मधुमे की गंभीर जटिलताओं जैसे कि गुर्दे की क्षती, आँखों की क्षती, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान के जोखिम को कम कर सकते हैं अगर आपको टाइब दो डाइबिटीज है और पहले से ही काडियोवेस्कुलर बीमारी है तो माईवोबो शून दशमलव तीन मिलीग्राम टैबलेट काडियोवेस्कुलर बीमारी से मरने के जोखिम को कम करेगा उचिताहार और व्यायाम के साथ इस दवा को नियमित रूप से लेने से आपको सामान्य स्वस्थ जीवन जीने में मदद मिलेगी आपको इसका उपयोग तब तक करते रहना चाहिए जब तक यह निर्धारत किया गया है क्योंकि यह आपके भविश्य के स्वास्थी की रक्षा कर रहा है इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें इसे पूरा निगल लें इसे चबाएं कुछले या तोड़े नहीं माईवोबोशू ने दशमलव 3 मिलीग्राम टैबलेट को भोजन के साथ लेना बहतर होता है माईवोबोशू ने दशमलव 3 मिलीग्राम टैबलेट एक एंटी डाइबिटिक दवा है यह जटल शरकरा को ग्लूकोज जैसे सरल शरकरा में तोड़ने के लिए जिम्मेदार आंतों के एंजाइम को रोकता है यह भूजन के तुरंद बादरक्ट शरकरा के स्तर को बहुत अधिक बढ़ने से रोकता है वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन ओन नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद